नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टू क्यूरिश सेरी फादे लिड़ोज ऑफ इंडियन फूटबोल और सबसे पहले बात करते हैं यहां पर इंडियन नेशनल टीम के डिगारिंग एक बड़ा अपड़ेट आ रहा है कि हमारे हेड कोच इगोर्श टेमिक साब नहीं यहां पर ए विंग प्लेय से किस तरह सी बिल्डप अटेक करना है उसमें यहां पर हमारे प्लेयरों को यह जो नेक्स्ट 10-12 डेस का प्रिपरेशन है उसमें यहां पर मदद करेंगे जो कि मेरे सब से काफी क्रूशल रहेगा क्योंकि हम सबको पते कि जो इंडिया का प्लेंग स्टाइल उसमें हम ज्यादा रिलाइ करते कि हमारे विंग प्लेय से ही ज्यादा आटेक आता है जाए आपके विंगर सो या फिर फुल बेक से करते कि वह पर चांसे कर पाए दूसरी चीज आपकी क्या बलते कि जो वोक्स के अंदर यहां पर सेट पीसिस में मोहमेंट रहेगी वो पर जाएगा लेकिन कुछ यहां पर उनके इंपूट्स ऐसे होंगे कि जो डेफिनेटली अमरी टीम को यहां पर मदद कर सकते तो लेट में आज का मैच पी जो महनमगान के लिए वो यहां पर नहीं खेलने वाल है तो यहां पर अपने सोचल में पर रेविल किया था कि इस कमिंग बैक सो यहां पर एक और नया विफा स्टांडर फूटबॉल स्टेडियम इंडिया में बनने जा रहा है जिए गुजरात में एमदाबाद में स्टेडियम बनेगा इस दी प्रिपेरेशन फॉर दी उलम्पिक होस्टिंग इन तुसाजान थर्टी सिक उसके चलते यहां पर तीन चार और स्टेडियम बनेंगे इंडोर स्टेडियम बाकी स्पोर्स के लिए उसी के साथ 50,000 केपेसिटी का यहां पर फूटबॉल स्टेडियम भी बननने वाला इसका टेंडर भी प्रोस्टिंग के लिए बीट डालते हो तो आपको अपना इंफ्रसेक्टर भी यहां पर दिखाना परता है कि यहां यहां हमारा है काम भी थोरा सा स्पीड में होगा यहां पर यहां पर स्टेडियम मिलने जा रहा है उसके बाद बात करते हैं उनके लिए थोड़ी सी परेसा ने बढ़ चुके उनके जो में प्लेयर विक्टर रोडरिगोस पाई उनको यहां पर लास्ट मैच में मौनवगान के सामने इंज मर्लोल मारकेस साइड क्योंकि कितने इंपडेंट प्लेयर थे हम सबको पता ही कि वह फोल्स नाइन और नबर टैन का जिस तरह से रोल प्लेयर करते थे उनकी अटेक में काफी जाद है का बोल सकते थी कि उनकी अटेक का हाड थे एंड एडिंक डेफिनिली इट बीग बीग बेट्विन महान बगान सूपर जायंट वसिस केला ब्लास्तर महान बगान की अगर हम पहले बात करें तो इंजरी सबसे बड़ा कंसर्न है उसका सहल अब देल समध इस नोट अवेलबल अपका लिस्टन कोलास हो यहां पे रेड कार के चलते है बाहर है ब्रेंडन हमिल भी ड इस नोट विद निट तो गो विद दी बैक फोर इंग सुमित राथी एंड यहां पे क्या बेटर रूट से विल बी अ सेंटर बेक पेर एंड आशी स्राय एंड आप सुबासिस बोस के साद्ट जा सकते हो मिद फिल में देखना इंटरेसिंग सा रहेगा क्योंकि वहां पे अब देखे थापा इस गोईंग आउट फोंग्लान मार्तिन इस नोट अवेलबल आपका दीपक टांगरी उतना दा मलग प्रोमिसिंग अभी तक नहीं दिखे एंड फ्रॉंट लाइन में इंक विल बी इंट्रेसिंग तो सी कि किस तरह से यहां पे जैसन क्युमिंग स्पे अगर हम केला ब्लास्टर के लिए देखे तो यह जो अवे मैची से एंटिंग वही उनका डिसाइड करेगा कि क्या वह यहां पे इस बार का सील्ड विनर बनेंगे या नहीं बनेंगे क्योंकि आप देखिए हम सब को पते हैं उनको जिस तरह से क्राउड का सपोर्ट है और ह हम का रेकॉर्ड उनका जनरली अच्छा ही रहा है आप कैसा भी सीजन उनका जा रहा हो लास सीजन वे आप देख लिए हम पे उन्होंने काफी सारे मैच जीते थे लेकिन जो अवे का रिजल्ट है वही आई तिंग मैटर करेगा सो लेट सी यहां पर इवान मक्वान के लिए महान बगान के लिए भी बैक टू बैक टू लोसेश गोवा एंड बॉंबे सीटी के साथ लेकर आ रही है एं जोन फरांदों के लिए लास्ट मैच बन सकता है अगर आज रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं किया तो उनके उपर भी काफी ज्यादा प्रेसर है तो एक हाई क्वा अच्छी पूटब की लेकिन जो फाइनल थर्ड की जो डिसेजन मेकिंगे उसमें वो कही नहीं की मात खाई गाए अपना होम मेच एक लास्ट मैच अपना जीत के आ रहे थे लेकिन इस मैच में उन्होंने यहां पर एक गोल खवा के यहां पर एक क्या बुल देगी इस मैच में इस तरह से साथ में मैनेज करते हैं जन्यूरी ट्रासफर विंडो में क्या कोई यहां पर क्या बोल देगी इंक्रेस करने के लिए को प्लेयर साइन करते हैं वह देखना इंटरेसिंग सा रहेगा एंड पंजाब एपसी के जो कोच वर्गेतिस उन्होंने इसा बोला है कि इस तरह से उनका भी यहां पे जन्यूरी ट्रासफर विंडो रहता हैं सेकंड आफ ऑफ दी सीजन में किस तरह से उनकी पर्फॉमस रहती है वह देखना यहां पे काफी इंटरेसिंग सा बन जाएगा जो कि हमें पता है कि फर्ष्ट मैच विक का वो खेला जाएगा और उसके बाद यहां पर कोलकता डर्फी जो कि वह भी बाकी है यहां पर फर्स रफ दी सीजन का तो वह दोनों के साथ यहां पर सेकंड आफ दी सीजन का सुरुवात होगा so that's the great to see and let's see यहांपे second half of the season में यहांपे teams किस तरह की performance करती है क्योंकि काफी सारे प्लेयर यहांपे FCSN Cup खेल के आ रहे होंगे, Super Cup भी आपका खतम हो गया होगा, तो second half will be much more interesting and काफी जदा entertaining रहने वाला है, so that's it from my side guys regarding today's Indian Football News, I hope क्या आपको पसंद आया होगा and please do support curiosity, take care, bye bye चेहिंद, चेह बारत